Hello everyone, exam medicine channel में आप सभी का स्वागत है। सभी अभ्यर्थियों के लिए महत्वपूर्ण सूचना है। उत्तर प्रदेश के सभी अभ्यर्थी जो कि हमेशा परीक्षाओं की तैयारी करते हैं तो ज़्यादातर अभ्यर्थी जो है RO ARO परीक्षा और UPPCS परीक्षा prelims में शामिल हो रहे होंगे। तो आप सभी के लिए महत्वपूर्ण सूचना है। आपको पता होगा कि आपकी एग्ज़ाम की ऑफिशियल जो है डेट आउट कर दी गई है prelims एग्ज़ाम पीसीएस की और RO और ARO दोनों परीक्षाओं की। आप लोगों को कल भी, कल ही ये सूचना मिल गई होगी। आपको इसमें कुछ चीज़ें बतानी है जिससे आप सतर्क रहें और अपनी तैयारी बेहतर ढंग से करते रहें। सबसे पहले आपको करना है कि अफवाहों से दूर रहना है। आखिर कैसी अफवाह, कैसी निगेटिव चीज़ें? तो सबसे पहले आपको बता दूँ कि आपको भी पता होगा कि जो पीसीएस की परीक्षा और RO और ARO की परीक्षाएँ हैं, एक ही दिन में हो, इसके लिए बहुत लोग प्रयासरत थे और अभी भी हैं। तो अगर आयोग को ऐसा करना होता कि सिंगल डे पर ही एग्ज़ाम कराना होता तो नोटिस आ चुकी होती और ऐसा ही होता। पर चूँकि ऑफिशियल चूँकि नोटिस जारी कर दी गई है, आपने देखा होगा, और ये जो आपका विज्ञापन था ये 2023 का था। 2024 जाने में केवल दो महीने ही बाकी हैं। अगर ये परीक्षा दिसंबर में न होती तो आपको भी पता है कि जनवरी और फरवरी में होने के बिल्कुल चांस नहीं थे महाकुंभ की वजह से। फिर ये परीक्षाएँ आपकी जो है अप्रैल मार्च तक उधर जाती। इसी वजह से ये परीक्षाएँ आपकी कंडक्ट हो रही हैं और इसमें अब कोई बदलाव नहीं होगा, जहाँ तक मेरा अनुमान है और जहाँ तक मुझे ऐसा लगता है। हो अभी भी सब लोग प्रयास तो करेंगे कि एक ही दिन में हो, ऐसा होता तो अच्छा ही होता, सभी के लिए अच्छा होता। मैं भी यही चाहती हूँ कि अगर सिंगल डे में एग्ज़ाम होता तो नॉर्मलाइजेशन का जो दिक्कत होती है वो ना होती, क्योंकि ऐसा नहीं होता कि किसी को इसमें थोड़ी सी लक वाली बात आ जाएगी कि मान लीजिए एक शिफ्ट में एग्ज़ाम हुआ वो थोड़ा सा ईजी रहा, सेकेंड शिफ्ट में एग्ज़ाम हुआ वो टफ रहा, तो बैलेंस करने के लिए जो मार्किंग कर दी जाती है उससे अच्छे कैंडिडेट का नुकसान होता है। ठीक है, तो ऐसा होता है हमेशा से। अब ये किस तरीके से बैलेंस करते हैं चीज़ों को तो वो तो आगे देखना पड़ेगा, क्योंकि अभी तक कभी भी इस परीक्षा में ऐसा नहीं हुआ था, चाहे RO ARO की परीक्षा रही हो चाहे पीसीएस की परीक्षा रही हो। पहली बार ही ये चीज़ें सबको फेस करनी पड़ेंगी और आयोग इसमें बदलाव नहीं करेगा अब मुझे जहाँ तक लगता है, क्योंकि इन्होंने नोटिस जारी कर दी है। और आपको पता ही है कि एक महीने के अंदर ही आपकी परीक्षा है। ठीक है, आज आपका जो है छः नवंबर है और सात से और आठ, सात और आठ को आपकी पीसीएस की परीक्षा है, बाईस और तेईस को आपके जो है RO ARO की परीक्षाएं कंडक्ट हो रही हैं। तो सबसे अच्छा यही है कि अब जो चीज़ें हो चुकी हैं उसको तो आप बदल नहीं सकते हैं, केवल करना क्या है, जो आपने पढ़ाई करी है उसको बेहतर ढंग से बेहतर तरीके से जो है आपको तैयारी करनी है। अफवाहों से बिल्कुल दूर रहिएगा, केवल तैयारी शुरू करना है। तैयारी शुरू का करने का सेंस यहाँ पर ये नहीं है कि आप अभी से शुरू करेंगे। मुझे अच्छे से पता है जो लोग इस परीक्षा में शामिल होंगे, जिन्होंने फॉर्म डाले होंगे, अगर दस लाख फॉर्म है आपको पता होगा कि जो है दस लाख फॉर्म पड़े हुए हैं टोटल किसमें? RO ARO में। तो इसमें कम से कम आठ लाख तो अभ्यर्थी ऐसे मिलेंगे ही जो कि सीरियस होके ही पढ़ रहे होंगे, ठीक है? तो आप सभी लोगों ने सिलेबस भी देखा होगा, तैयारी भी आपकी हुई होगी। अब आपको केवल रिवीजन की ज़रूरत है और एक खुद पे पॉजिटिव रहिएगा, मोटिवेट रहिए हमेशा और तैयारी करते रहिए। केवल एक महीने का ही समय अब आपके पास है, तो एक महीने में आपको करना क्या है, दोनों परीक्षाओं को बैलेंस बना के चलना है। आपको पता है जीके जीएस दोनों में आता है, दोनों में अच्छा खासा रोल है जीके जीएस का, ठीक है। तो फैक्चुअल प्रश्न ऐसा नहीं है कि पीसीएस में नहीं आते, आते हैं। आपने प्रीवियस ईयर का अगर पेपर देखा होगा तो RO ARO के जो एग्जाम हुए थे उसका पैटर्न जो क्वेश्चन पूछने का था, ऑप्शन जो आपको मिलते हैं ऐसा वाला आता है ऑप्शन, जैसे नहीं होता कि ए सही है, बी सही है, दोनों सही है, इस तरीके के अब पैटर्न चेंज हो रहे हैं। तो इस तरीके को ध्यान में रखते हुए प्रैक्टिस करिए और ज़्यादा से ज़्यादा जो चीज़ें आपने पढ़ी हैं रिवीजन करिए। अब नई चीज़ों को पढ़ने का आपके पास समय भी नहीं है, तो अच्छा है कि आप अच्छे से तैयारी करें। दूसरी बात यह है कि एक ही अगर कैंडिडेट दोनों परीक्षा दे रहा है तो कैसे बैलेंस करें, एक ही साथ कैसे तैयारी करें। अगर आपने जब फॉर्म फिल किया होगा और आपको जैसा कि मैंने बताई 2023 का ही फॉर्म है, तो आप तक अब तक तो आपकी पूरी तैयारी हो चुकी होगी। और जीके जीएस दोनों में सिमिलर ही है जो आपको पढ़ना है पूरा। सी सेट इसमें एक अलग से है जो कि आपको करना पड़ता है और आप किए भी होंगे। हिंदी का अच्छा खासा वेटेज है आपके RO और ARO exam में, ध्यान रखिएगा। RO और ARO परीक्षा में अब आपको समय अलग अलग नहीं मिल रहा है। जो साठ क्वेश्चन अलग से हिंदी का देना पड़ता था दो घंटे के बाद, वो सेम टाइम में ही होगा। एक ही क्वेश्चन पेपर में आपके जीके जीएस भी आएंगे और ये साठ नंबर का आपका साठ क्वेश्चन आपके हिंदी को भी देखने को मिलेंगे। इसमें कोई परिवर्तन नहीं होगा कि आपके एक साथ कंबाइंड आ रहे हैं पेपर तो साठ नंबर से कम हो जाए, पचासी नंबर की हिंदी है, ऐसा नहीं होगा। साठ के क्वेश्चन नंबर के ही आपके वहाँ पर देखने को मिलेंगे। तो उस ढंग से आप तैयारी करिएगा। रही बात एडमिट कार्ड की कि एडमिट कार्ड कब तक जारी हो सकता है, तो अब तो आपको डेट पता ही है। एडमिट कार्ड आपके एग्जाम के दो से तीन दिन पहले ही जारी होगा, ठीक है। और रही बात कि सेंटर कहाँ जा सकता है क्या कुछ, तो देखा जाए तो इनके मुताबिक तो गवर्नमेंट कॉलेज में ही आपके सेंटर होंगे और ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है कि आप जहाँ के हो, जहाँ एड्रेस आपने फिल किया था वहीं का हो, आपको दूर भी देखने को मिलेगा। और मोस्टली चांस यही है कि जो कैंडिडेट जहाँ का है उसको वहाँ का सेंटर नहीं मिलेगा, आसपास ज़िलों का मिल सकता है, ब्लॉक चेंज हो सकते हैं, कुछ इस तरीके से होगा। चाहे फीमेल कैंडिडेट होंगी उनका भी सिमिलर नहीं होने वाला है। तो उस बारे में आप अलर्ट रहिएगा कि आपकी परीक्षाएँ जो होंगी दूसरे सिटी में हो सकती हैं। तो आपने तैयारी करी है तो बेहतर ढंग से करते रहिएगा। निगेटिव चीज़ों से बचना है, पॉजिटिव हमेशा रहना है और तैयारी करते रहना है, ठीक है। ये अच्छा अवसर है कि आपका दिसंबर में अगर हो जा रहा है तो आपके मेंस एग्ज़ाम जो है आ, आ, मार्च अप्रैल तक में होने की पॉसिबिलिटी बन जाएगी कि उधर होगा। तो अच्छे से आप लोग तैयारी करते रहिए। एक बात और बता दूं, Allahabad high court R O A R O की जो वैकेंसी है वो भी दिसंबर में आ सकती है, तो उसके एग्ज़ाम भी आपके मार्च अप्रैल तक होंगे।
और जो Allahabad high court group C group D की चल रही है, इसका भी डेट आ सकता है आपके एग्ज़ाम को लेकर। ये नहीं सोचिएगा कि इसके डेट आ गए हैं तो उसका, उस पर कोई फ़र्क पड़ेगा, उसके भी आपके दिसंबर से पहले एग्ज़ाम कंडक्ट हो जाएंगे। तो यही सारी चीज़ें आपको इसमें बतानी थी कि आप लोग थोड़ा सा अलर्ट रहेंगे। आज के न्यूज़पेपर में भी चीज़ें आई हैं, आइए मैं उसमें से कुछ चीज़ें दिखाती हूँ आपको। आप देख पा रहे होंगे कि दो दिनों में होगी पीसीएस और RO ARO की परीक्षा। यहाँ पे लिखा है का, कापियों के एक समान मूल्यांकन के लिए किया जाएगा नॉर्मलाइजेशन। अगर एक ही दिन में एग्जाम होता है, दो शिफ्ट भी हो जाते हैं तो भी नॉर्मलाइजेशन होता है। ये तो आपके कई दिन में पेपर है, कई दिन का मतलब समझ लीजिएगा जो आपकी पीसीएस की परीक्षा है, पीसीएस परीक्षा है, ये दो दिन है, सात और आठ को है, ठीक है। लेकिन जो आपकी RO और ARO की परीक्षा है ये आपकी 22 दिसंबर और 23 दिसंबर है। तो जो 22 दिसंबर को वो दो पालियों में परीक्षाएं होंगी, जबकि 23 दिसंबर को केवल एक पाली में होगी। मतलब जो RO ARO की है वो आपके जो है तीन पालियों में परीक्षाएं कंडक्ट हो रही हैं। और ये जो आपने ऑफिशियल तो देख ही लिया होगा, ये न्यूज़पेपर में सारी चीज़ें आई थी, इसके बारे में मुझे बताना नहीं है टाइमिंग, क्योंकि आप लोग को पता है ये टाइमिंग क्या होता है। मॉर्निंग में साढ़े नौ बजे से होती है पहली बैच, मतलब पहली शिफ्ट साढ़े नौ से साढ़े ग्यारह, और जो दूसरी होगी ढाई से साढ़े चार तक। इस तरीके से चीज़ें हैं सब कुछ। और बाकी जो भी सामने आएगा आपको बता ही दिया जाएगा। और यहाँ पर लिखा हुआ है साफ-साफ कि कितने ज़िलों में परीक्षाएं, देखिए दिसंबर का को प्रदेश के इकतालीस, इकतालीस ज़िलों में दो सत्रों में सुबह साढ़े नौ से साढ़े ग्यारह और दोपहर से साढ़े चार बजे तक होंगी परीक्षाएं। इसके अलावा RO ARO की जो है बाईस से तेईस दिसंबर को तीन पालियों में परीक्षाएं जो है आयोजित होंगी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो RO ARO की परीक्षा है उसकी जो है टाइमिंग देख लेंगे। ये देखिएगा लिखा है सुबह नौ से दोपहर बारह बजे तक, और जो दूसरी होगी साढ़े सॉरी ढाई बजे से जो है साढ़े पाँच बजे तक। इस तरीके से इसकी पूरी टाइमिंग रखी गई है। बाकी आप लोग बेहतर ढंग से तैयारी करिए, सभी को बेस्ट ऑफ लक। अच्छा मौका है, त्यौहार आपके बीत चुके हैं, पढ़ाई में अच्छे से मन लगाइए और अच्छा करिए। नेक्स्ट वीडियो में जल्द फिर मिलते हैं। जय हिंद।